My dear student, class first, मैं रीता मैम आपकी हिंदी टीचर। तो हम क्या करेंगे, आपको बताएंगे अक्षरमाला। अक्षरमाला कैसे पढ़ना है, अक्षरमाला को हम क्या बोलते हैं, अक्षरमाला को हम varnmala भी बोलते हैं। तो क्या करेंगे हम, पहले हम स्वर बोलेंगे, स्वर को पढ़ेंगे, फिर जानेंगे स्वर कौन-कौन से होते हैं। पहले जैसे कि आ से लेके औ तक मेरे सारे क्या हैं, ये स्वर हैं। स्वर कितने होते हैं? स्वर ग्यारह होते हैं। तो अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, अं, अः। तो इसमें क्या हुआ कि आ से लेकर औ तक ये ग्यारह स्वर हो गए। तो उसके बाद व्यंजन, व्यंजन कितने होते हैं? व्यंजन तैंतीस व्यंजन होते हैं, यानी थर्टी थ्री। तो प्यारे बच्चों कैसे बोलेंगे? का, खा, गा, घा, अंगा, चा, छा, जा, झा, इया, टा, ठा, डा, ढा, अड़ा, ता, था, दा, धा, ना, पा, फा, बा, भा, मा, या, रा, ला, वा, शा, खा, शा, हा। ये हमारे तैंतीस क्या हो गए, व्यंजन हो गए। और उसके बाद छत्रंग, ज्ञा और स्त्रा, ये क्या है हमारे, ये संयुक्त व्यंजन हैं। ये संयुक्त व्यंजन है। संयुक्त व्यंजन क्या होते हैं बच्चों? जो दो अक्षरों के मेल से बनाए जाते हैं वो होते हैं संयुक्त व्यंजन। तो पहले तो हमारे ग्यारह स्वर होते हैं, फिर उसके बाद तैंतीस व्यंजन होते हैं, और उसके बाद चार क्या होते हैं हमारे, संयुक्त व्यंजन होते हैं। तो ये क्या हुई हमारी, ये हमारी अक्षरमाला हुई। तो हमें क्या करना है, पहले हमें स्वरों को लिखना है, फिर व्यंजन लिखना है, और उसके बाद संयुक्त व्यंजन लिखने हैं। तो इस तरह से हमें क्या करना है, अक्षरमाला को पहले लिखना है, पढ़ना है, याद करना है, यानी रीड, राइट, लर्न तीनों करने हैं एक साथ हमें। और फिर हम बाकी का आपको कल बताएंगे। Bye, good day.